आपको एक बड़ा झटका लगने वाला है, लेकिन आप दिल थाम के बैठना, क्योंकि एक ऐसी बात बताने वाला हूं जिससे आपको थोड़ा सा सदमा लग सकता है। क्योंकि देखो, मैं बहुत समय से वीडियो बना रहा हूं और आप लोग बहुत ही ज़्यादा मुझ पर ट्रस्ट करते हो और इसीलिए आप मेरी वीडियो को इतना ज़्यादा पसंद करते हो। लेकिन जब मैं कोई ऐसी चीज़ बोलने वाला हूं जिससे आपको धक्का तो हंड्रेड वन परसेंट लगने ही वाला है। आप लोगों को पता होगा कि लास्ट के कुछ समय में मैंने ऑनलाइन सेलिंग का business स्टार्ट किया था और उसके बाद फाइनली मैंने वो business बंद कर दिया। बहुत सारे लोग ऑनलाइन अपने प्रोडक्ट को सेल करना चाहते हैं, लेकिन कुछ ऐसी सच्चाइयां मैं आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप इन लफड़ों में फंसोगे तो आपके 10-20 लाख का नुकसान कब हो जाएगा ऑनलाइन सेलिंग के चक्कर में आपको पता भी नहीं चलेगा। उसी सच्चाई से आज की इस वीडियो में रूबरू कराने वाला हूं कि ऑनलाइन अगर आप कुछ भी बेचना चाहते हो तो इस वीडियो को एक बार मेरी बात मान के जरूर देख लीजिए, नहीं तो आप लाखों का घाटा खा जाओगे और बाद में आपको पता चलेगा कि काश मैं रोहित भाई की उस वीडियो को देख लेता तो आज इन लफड़ों में नहीं फंसता, आज ये लॉस मुझे नहीं होता। जो मैं झेल के बैठा हूं वही चीज आपको बता रहा हूं। और मुझे ये भी पता है कि जब झेल के बैठा हूं तो इनसे बच कैसे सकते हैं, क्योंकि बाद में बचे हैं, पहले हम झेल चुके उसके बाद बचे हैं। तो वो कंडीशन आपके साथ आने से पहले आप मेरी बात को सुन लोगे तो आप इन लफड़ों से बच जाओगे और उसके बाद आप अच्छे से काम कर पाओगे। आपको पता होगा कि मैंने रीसेलिंग जब डाउन फ्लो हो रहा था तो उसी समय मैंने e-commerce का business शुरू कर लिया था और सबसे पहले ऑनलाइन सेलिंग में मैंने शूज को सेलेक्ट किया था, क्योंकि मैं आगरा का रहने वाला हूं और आगरा में शूज का काम काफ़ी ज़्यादा अच्छे से होता है। Business का नाम रखा आगरा शूज फैक्ट्री और प्रॉपरली काम करना शुरू कर दिया और शूज की मैन्युफैक्चरिंग से लेके ऑनलाइन सेलिंग तक सब कुछ हमने किया, सब कुछ हमने सामने देखा और सारी चीज़ें हमने करवाई। और उसके बाद कुछ ऐसी चीज़ें हुई कि वो काम मुझे परमानेंटली क्लोज करना पड़ा। अब आप कहोगे कि ऑनलाइन सेलिंग का काम तो ऐसा है कि माल बिकेगा तो तो पैसा आएगा, नहीं बिकेगा तो नहीं आएगा, इसमें लॉस वाले चांस कहां पे हैं? और यही चीज हर ऑनलाइन सेलर सोचता है जो शुरू करता है, और बाद में जब लॉस होते हैं जब पता चलता है कि 8-10 लाख का लॉस तो जब हो गया जब तक तो हमें समझ में ही नहीं आया कि लॉस हो गया। ऑनलाइन सेलिंग का business एक ऐसा business है जहां पर आपको ऑर्डर बहुत सारे मिलते हैं और डेली ऑर्डर मिलती है, यानी 50 ऑर्डर, 60 ऑर्डर, 100 ऑर्डर डेली के आपको मिलते हैं। रेगुलर आपके ऑर्डर डिलीवर होते हैं, रेगुलर आपके ऑर्डर आपके यहाँ से जाते हैं, कस्टमर को मिलते हैं और डेली आपको पैसा भी आता रहता है। तो आपको लगता है कि खाते में पैसा आ रहा है, डेली पैसा मिल रहा है, आज पचास हजार आए, कल चालीस हजार, परसों तीस हजार, फिर पचपन हजार, फिर पच्चीस हजार, ऐसे डेली पेमेंट आता है। तो आप इस कहानी को समझ ही नहीं पाते। लेकिन जब छह महीने होते हैं business को, साल भर होती है, उसके बाद जब एनालिसिस करते हैं पूरी साल का तो पता चलता है कि सात लाख का लॉस हो गया, जो कि अब हम माइनस में चल रहे हैं।
E-commerce business में होता क्या है कि business होता है बड़े स्टेज पर। जब आप स्टार्ट करते हो और उसके बाद ऑर्डर आना शुरू होते हैं तो आप business को बड़ा करना शुरू कर देते हो। अब एक साथ बड़ा करने के लिए आप सबसे पहली एक चॉइस सेलेक्ट करते हो, या तो आपके पास खुद का पैसा होगा, उस पैसे को लगा के आप माल भर देते हो बहुत सारा, या आप किसी से उधार लेते हो तो माल भर देते हो और उसके बाद लगातार सेलिंग पर सेलिंग करते रहते हो। आपको लगता है बहुत सारा माल निकल रहा है, बहुत अच्छी सेलिंग हो रही है, पैसे भी आ रहे हैं, जा रहे हैं, चल रहा है प्रोसेस। लेकिन एक साल होती है तब पता चलता है कि जो आपने सोचा था वैसा तो एक परसेंट भी नहीं हुआ। होता क्या है कि आप एक साल बाद देखते हो तो बहुत सारे ऑर्डर रिटर्न आते हैं, बहुत सारी पेनल्टी आपके ऊपर लगती हैं और जो रिटर्न में चोरियां होती हैं वो बहुत सारी होती हैं, कंपनियां आपको पेमेंट प्रॉपर नहीं करती, इस तरह की बहुत सारी एक्टिविटी होती हैं। और उसके बाद जब एनालिसिस होता है तब पता चलता है कि आपको इस business में लॉस हो गया। सबसे पहले ये समझिए कि जो e-commerce business करते हैं उसमें लॉस होता कहाँ पे। सबसे पहले होता क्या है कि आप जूते को, आप कोई भी प्रोडक्ट सेल करते हो, उसका फोटो शूट कराते हो, प्रोडक्ट खरीदते हो और उसे किसी भी मार्केट प्लेस पर सेलिंग के लिए लगाते हो, तो उसके बाद कस्टमर प्रोडक्ट को देखता है तो खरीदता है। यहाँ पर दो कंडीशन होती हैं। पहली चीज, जब कस्टमर के पास माल जाता है तो पहली चीज कस्टमर उसे लेता ही नहीं है, तो वो माल वापस आपके यहाँ पे आ जाता है। उसमें क्या होता है, आपका बॉक्स का नुकसान होता है, क्योंकि आने जाने में बॉक्स खराब हो जाता है, पैकिंग खराब हो जाती है और जितनी भी आपने उसके ऊपर मेहनत की है वो भी खराब हो जाता है, बहुत बार प्रोडक्ट भी खराब हो जाता है। तो पहला लॉस यहीं पे होता है। दूसरा लॉस कहाँ पे होता है? दूसरा लॉस होता है जब आपके कस्टमर को प्रोडक्ट मिल जाता है, प्रोडक्ट कस्टमर ले, ले लिया और उसने खोल के देख लिया, खोल के देख लिया तो पहली कंडीशन आती है कि उसको वो प्रोडक्ट पसंद नहीं आया, पसंद नहीं आया तो उसने वो रिटर्न मार दिया। जब रिटर्न मारता है तो कुरियर चार्ज भी आपको देने होते हैं, साथ ही साथ आपको पेनल्टी देनी होती है। जैसे हम जो जूता सेल करते थे, अब मान के चलो उस जूते की कॉस्ट थी दो सौ रुपये और पेनल्टी दो सौ बीस रुपये लगती थी अगर रिटर्न आ गया तो, अगर कस्टमर ने वापस कर दिया तो, तो जितने का जूता नहीं था उससे ज़्यादा की पेनल्टी लगती थी। तो इस वजह से पहली कंडीशन में कस्टमर अगर रिटर्न करता है, पसंद नापसंद साइज वगैरह किसी भी रीजन से, तो वहां पे रिटर्न के हमें चार्ज लगते थे जो कि 200 से 250 300 रुपए तक के होते थे। इसके अलावा तीसरी कंडीशन आती थी कि जब कस्टमर रिटर्न करता था तो बहुत बार कस्टमर उस प्रोडक्ट को नहीं रखता था जो प्रोडक्ट उसे मिला है, वो उसकी जगह कुछ और माल रख के हमारे पास भेज भेज देता था। तो जब हमारे पास सामान आता तो हम देखते हैं कि भाई आ, हमने तो जूता भेजा था लेकिन कस्टमर ने तो जूते की जगह चप्पल पुरानी भेज दी है, तो इस तरीके से पुराना प्रोडक्ट मिल गया। और जब उसकी कंप्लेन हम मार्केट प्लेस से कर रहे हैं तो वहां से भी कोई सॉल्यूशन नहीं मिलता था, और मिलता था तो 30% 40% कंपनसेशन दे देते थे, उसमें भी 70% लॉस हमारा ही होता था। तीसरी चीज, इसके बाद जो अगला लॉस था वो था कुरियर वाले। जब पार्सल रिटर्न आते थे जो कि कस्टमर रिटर्न होते थे, उसमें से कुरियर वाले हमारे सामान की चोरी कर लेते हैं। यानी कि जो माल आप भेजते हो कुरियर कस्टमर ने तो लिया नहीं, तो कुरियर वाले बीच में इनसे माल निकाल लेते हैं और दूसरी पन्नी में लगा के आपको दे जाते हैं।
अगर कुरियर से रिटर्न माल आ रहा है, कस्टमर तक नहीं पहुंच रहा, तो कोई भी मार्केट प्लेस आपकी बात को भी नहीं सुनता, यानी कि आपका जो लॉस है वो सीधा आपको ही झेलना पड़ता है। तो इस तरीके के बहुत सारे लॉस होते हैं जो तुरंत आपको पता नहीं चलते, लेकिन जब पता चलते हैं, जब छह महीने, सात महीने, आठ महीने हो जाते हैं, उसके बाद पता चलता है कि business में आपको लॉस हो रहा है। अगली चीज, e-commerce business की पर्सनली मुझे एक सबसे बड़ी बुरी चीज लगी है कि यहाँ पे आपके हाथ में कुछ भी कंट्रोल नहीं होता, क्योंकि देखो यहाँ पे मार्केट प्लेस है, कस्टमर है और आप हो। अब कस्टमर चाहे तो वो किसी भी रीजन की वजह से उसे रिटर्न कर देता है, कुरियर वाला चाहे कैसे भी आपके प्रोडक्ट से चोरी कर लेता है। इसके अलावा कस्टमर भी माल की चोरी कर लेते हैं। इसके अलावा बहुत सारी मार्केट प्लेस भी पेमेंट में गड़बड़ गड़बड़ कर देती है, यानी कि अननेसेसरी आपके पेमेंट को डिडक्ट कर देना, अननेसेसरी आपने ऐड नहीं लगाया तो भी ऐड आपका चला देना, आपने ऐड लगाया एक दिन का उन्होंने छह दिन तक चला दिया, आपने ऐड लगाया पांच हजार का उन्होंने पंद्रह हजार कट कर दिए ऐड के। तो इस तरह की एक्टिविटी बहुत सारी मार्केट प्लेस भी करती हैं, जिससे सेलर बहुत ज्यादा परेशान होते हैं। अब भाई इसका सॉल्यूशन क्या है? इसका सॉल्यूशन ये है कि आप एक वेबसाइट बना सकते हैं अगर आपका बड़ा business है तो, और उसके बाद सोशल मीडिया पर अपने प्रोडक्ट की वीडियो बनवा के और उसे प्रमोट करा सकते हैं एड्स के थ्रू, और अपनी वेबसाइट पर उन लोगों को ट्रांसफर करा सकते हैं। विज्ञापन के माध्यम से आपकी वेबसाइट पर लोग जाएंगे और उसके बाद आपकी वेबसाइट से लोग खरीद सकते हैं और उन ऑर्डर को आप डिस्पैच करा सकते हैं। तो पहली चीज ये है कि आप उन वेबसाइट के अपनी खुद की वेबसाइट बना के काम कर सकते हैं। आप कहोगे कि अभी हमारा इतना बड़ा business नहीं है, तो उसका एक सिंपल सा और तरीका है। आप अपने प्रोडक्ट की video regularly Instagram, YouTube shorts और फेसबुक पेज पर अपलोड करिए और अपना नंबर दीजिए लोगों को कि अगर आपको ये प्रोडक्ट चाहिए तो हमारे इस नंबर पर कांटेक्ट करें। इसके अलावा जब आप इस तरह की वीडियो डालोगे तो बहुत कम लोग वीडियो देखेंगे। उसकी जगह आप एक काम कर सकते हैं, अपने कैटेगरी से रिलेटेड एजुकेशनल वीडियो बनाना शुरू कर दीजिए जो शॉर्ट वीडियो हो। जैसे कि आप किसी भी प्रोडक्ट में डील करते हो, जैसे शूज में डील करते हो तो शूज के फैशन से रिलेटेड वीडियो बनाना शुरू कर दीजिए। आप कपड़े की कपड़े का काम करते हो तो फैशन से रिलेटेड वीडियो बनाना शुरू कर दीजिए। आप इलेक्ट्रॉनिक आइटम सेल करते हैं तो उससे रिलेटेड जानकारी देना शुरू कर दीजिए। अब लोग जब जानकारी लेने आपसे आएंगे तो उसके बाद आप किसी प्रोडक्ट को, अपने ही प्रोडक्ट को प्रमोट करोगे तो लोगों को ट्रस्ट हो जाएगा कि आप सही जानकारी देते हो, तो उसके बाद प्रोडक्ट भी आपसे ही वो लोग खरीदेंगे। और ये चीज़ फाइनली मैं भी कर रहा हूँ। मैं खुद अब सोशल मीडिया के माध्यम से ही अपने प्रोडक्ट को प्रमोट करता हूँ, वहां से ऑर्डर लेता हूँ, तो सभी कंट्रोल मेरे हाथ में रहता है। कुरियर का कंट्रोल मेरे हाथ में, कस्टमर की डिटेल मेरे हाथ में। बाद में कस्टमर को समझाना होता है कि इस तरीके से आप इस प्रोडक्ट को लो, ऐसे ऐसे यूज करो, कोई समस्या आ रही है तो कॉल पे ही उसे सॉल्व कर देते हैं। तो जो वापस माल आता है, इसके अलावा वापस जो माल आता है वो माल आना कम हो जाता है, रिटर्न कम आना हो जाता है। प्लस जो ये कंपनियां पेनल्टी लगाती है वो पेनल्टी हमारी बच जाती है। अगर रिटर्न भी आ जाए तो पेनल्टी लगाने वाला कोई है ही नहीं, क्योंकि मालिक हम खुद ही हैं। तीसरी चीज, इनका कमीशन इन कंपनियों को देना पड़ता है, तो वो कमीशन हमारा बच जाता है, क्योंकि हम तो डायरेक्ट अपनी खुद की वेबसाइट पर बेच रहे हैं। तो बहुत सारे फायदे हो जाते हैं। तो आप लोग भी इस तरीके से काम कर सकते हो। Thank you so much.